हेलो दोस्तों, निफ्टी और bank nifty analysis का इस वीडियो पे हम ये देखेंगे कि कल एक्सपायरी डे पे मार्केट कौन सी दिशा पे जा सकते हैं और क्या हो सकते हैं हमारा इंपॉर्टेंट लेवल्स। और इसके लिए मैं निफ्टी ऑप्शंस एंड निफ्टी का जो वन मिनट का टाइम फ्रेम है उस पे जाकर भी पार्टी की तरह एनालिसिस करके दिखाऊंगा कि मार्केट एकदम छोटा टाइम फ्रेम पर भी कौन सी दिशा पे जाने का प्रयास कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हम देखेंगे निफ्टी का टू और थ्री आवर का टाइम फ्रेम से कि इधर क्या हो रहा है बड़ा टाइम फ्रेम पे। देखिए, इससे पहले जब इस जगह पे मार्केट था तो मैं आप लोगों को क्या बोल रहा था कि इधर से इधर तक जो ओवरनाइट पोजीशन लिया जा सकते हैं because it was third wave and इसके बाद ये अगर फोर्थ हो रहे हैं, ये अगर फिफ्थ भी हो रहे हैं, फिफ्थ पे उतना ज़्यादा कुछ मोमेंटम नहीं रहता। तो इधर I think आप लोगों को ये क्लियरली दिख रहे हैं, इधर एक गैप बनाए थे वेव थ्री पे, उस गैप को इसने फिल कब किया उसका बहुत दिन बाद, और वो भी जब फोर्थ वेव का आखिरी पे जाकर उसको फील किया एंड then fifth wave के लिए मार्केट नीचे चला आ रहे हैं as per our market. But इधर जब मार्केट था तो मैं आप लोगों को ये बोल रहा था कि इधर से मैं और कुछ भी सही, लेकिन ओवरनाइट पोजीशन जो एक साथ पाँच छः दिन के लिए वो मैं नहीं लूंगा। और I think आज भी आप लोगों को दिख रहा है कि ये क्यों मैं बोल रहा था। इधर मार्केट एक गैप किया जो फील नहीं किया, लेकिन इधर गैप किया नेक्स्ट दिन फील किया। इधर मार्केट ने गैप तो नहीं बनाया लेकिन शार्प फॉल दिया, नेक्स्ट दिन ये उल्टी तरफ चला गया। तो इधर फिफ्थ वेव अगर ये हो भी रहा है तो इस पे कुछ खास मोमेंटम है ही नहीं। तो इसीलिए मैं आप लोगों को जो डिफरेंट ऑप्शन स्ट्रेटजीज दिखा रहा था कि एक न्यूट्रल स्ट्रेटजी, उसके बारे में भी आज हम चर्चा करेंगे। लेकिन वो मैं क्यों दिखा रहा था, I think अभी आप लोगों को पता चल रहा है कि ये फोर्थ वेव जो है ये खत्म हो गया, उसको फिफ्थ वेव के लिए आ भी रहा होगा, then still it is not showing that same momentum that it was showing in the wave three. लेकिन मार्केट को समझने के लिए सिर्फ इतना देखना काफी नहीं होता कि ये फिफ्थ वेव पे मोमेंटम नहीं है, इसके साथ साथ दूसरा भी कुछ चीज आपको देखना पड़ेगा। उसमें से ये है कि ये जो डिफरेंट मार्केट्स है, जो निफ्टी बैंक है, निफ्टी आईटी है, निफ्टी एनर्जी है, ये क्या कर रहे हैं। मतलब निफ्टी अगर इधर से डायरेक्टली एक ही दिशा पे मोमेंटम नहीं दिखा रहा है तो उसके पीछे कारण क्या हो सकते हैं। मार्केट जब से वन टू थ्री फोर फाइव कर रहे हैं तो मोस्टली क्या होता है कि जब मार्केट थर्ड कर रहे हैं हर कोई इस पे पार्टिसिपेट करते हैं, तभी जाकर इतना शार्प मोमेंटम दिखते हैं। लेकिन जब फिफ्थ तो ये बना रहा होता है तो बाकी जो ये जो निफ्टी बैंक है, ये जो डिफरेंट सेक्टर है, ये सेक्टर क्या करते हैं, ये सब उसका अपना फिफ्थ बहुत पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं, या फिर फिफ्थ जो ये ट्रांकेटेड बनाकर उल्टी तरफ जाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इसीलिए इधर कोई शार्प मोमेंटम देखना बहुत ही मुश्किल हो जाते हैं वेव फाइव पे, ये बहुत ही कम दिखते हैं। तो इधर I think आप लोगों को दिख रहा होगा ये वाला जो एक लो निफ्टी ने बनाया था, तो सेम प्लेस पे ये जो चार चार्ट है आप लोग देखने का कोशिश कीजिए कि मार्केट क्या किया है। निफ्टी बैंक ने ये वाला जो लो बनाए थे निफ्टी के साथ साथ इसको तोड़े नहीं है। सेम अबाउट निफ्टी आईटी, इसने भी नहीं तोड़ा, और ये जो निफ्टी एनर्जी है ये भी नहीं तोड़ा।
तो जब डिफरेंट सेक्टर्स जो है ये डाइवर्जेंस दिख रहे हैं निफ्टी के साथ, आई मीन निफ्टी जब डाउन आ रहा है ये लोग इधर फ्लैट है या फिर अप साइड पे जा रहे हैं, तो इसीलिए निफ्टी पे कोई भी मूव आ रहे हैं डाउन साइड पे जो हमारा प्रेडिक्टेड लेवल है तो उस दिशा पे कोई भी मूव आ रहे हैं तो ये सस्टेन नहीं कर पा रहा है। तो ये सेक्टोरल डाइवर्जेंस निफ्टी पे कोई भी मूव डाउन साइड पे आ जाए इसको सस्टेन होने नहीं दे रहा है। इधर आप लोगों का मन में एक सवाल आ रहा होगा कि निफ्टी का आवरली या टू आवर का टाइम फ्रेम पे क्या मैं ये वाला जो जगह है इसको क्या मैं एक एंडिंग डायगोनल मार्क कर सकता हूँ कि इसके अंदर एक दो तीन चार पाँच सा वेव हो गया और ये जो है एक ब्रॉडनिंग एंडिंग डायगोनल जैसा कुछ क्या मार्किंग हो सकते हैं या नहीं। तो इसके लिए मैं बोलना चाहूंगा कि फिफ्थ वेव जो है ये फिफ्थ वेव पे एक एंडिंग डायगोनल ऐसा हो सकता है और इसको अगर आप एंडिंग डायगोनल मार्क करेंगे तो फिफ्थ ये बार जो लो है इधर ही खत्म हो गए हैं एंड इसके बाद ये इधर से शार्पली अप साइड पे जाना चाहिए। बट फिर भी ये वाला जो लो है जिसको मैं एक्चुअली थर्ड मार्किंग कर रहा था तो ये वाला थर्ड जो है इसके नीचे ये नहीं आ रहा, यानी कि फिफ्थ वेव एक ट्रांकेशन का पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं। तो फिफ्थ वेव अगर ट्रांकेशन का पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं इसका मतलब फिफ्थ का फेलियर है और फिफ्थ का हो या किसी भी वेव का फेलियर मैं पहले से मार्किंग नहीं करता, तो इसीलिए मेरा एक्सपेक्टेशन रहेगा कि ये एक फेलियर फिफ्थ का पॉसिबिलिटी हो सकते हैं। बट ये अगर इधर से थोड़ा अप साइड पे जाने का प्रयास करेगा, स्पेशली ये वाला जो हाई है इसको अगर ये तोड़ के अप साइड पे जाने का प्रयास करेगा तब जाकर मैं ये वाला पॉसिबिलिटी फिर से देखना चाहूंगा। तो अब सवाल ये आ जाता है कि निफ्टी कल क्या कर सकते हैं, निफ्टी पे कल के लिए कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मैं ये बताना चाहूंगा कि निफ्टी पे ये बार जो इसने लो बनाए हैं जो लगभग 16,950 के आसपास और इसका जो इसने हाई बनाए थे ये 250 के आसपास 17,250, तो इसके बीच में जब तक मार्केट रहेगा I think इधर ये मोमेंटम कम होने के कारण जो कर सकते हैं मार्केट एक ही जगह के आसपास बहुत देर तक घूम सकते हैं। तो जब तक ये लेवल के अंदर मार्केट रहेगा मुझे लग रहा है कि एक न्यूट्रल स्ट्रेटेजी जो है ये अप्लाई करना ही बेहतर रहेगा। जैसे कि स्ट्रेडल है, आयरन फ्लाई है, ये सब अप्लाई करना ही मुझे लग रहा है कि सबसे बेस्ट हो सकते हैं। और इसके लिए मैं ओपन इंटरेस्ट का डाटा क्या कह रहे हैं वो भी दिखाना चाहूंगा। इधर जो ओपन इंटरेस्ट का डाटा है ये बोल रहा है कि 17,000 पे एक बहुत अच्छा खासा सपोर्ट है और इसका अप साइड पे एक्चुअल बड़ा सपोर्ट है 17,500 तक, यानी कि मैं जो रेंज दे रहा था 16,950 के आसपास है 17,250 या इसके आसपास तक, तो इधर तक मार्केट अगर रह सकते हैं, ये ओपन इंटरेस्ट का डाटा भी बोल रहे हैं। और अगर आप नेक्स्ट जो ट्वेंटी अक्टूबर का डाटा देखना चाहें तो इधर भी मार्केट जो कर रहे हैं ये 17,000 पे एक बहुत अच्छा खासा सपोर्ट और 17,200 के आसपास बहुत ही एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस बना रहे हैं। और मैं ये ओपन इंटरेस्ट का डाटा जब दिखाता हूं तो मैं आप लोगों को बताता हूं कि ये 30 पॉइंट के आसपास या 30 टू 40 पॉइंट के आसपास आप प्लस माइनस लेकर चलिए, यानी कि 17,000 पे इधर ये सपोर्ट बना रहा है तो 16,000 वही 950 960 के आसपास तक जब तक ये आकर क्लोजिंग ना दे दे तब तक ये वाला जो सपोर्ट टूट गए हैं ये मानना सही नहीं रहेगा। सिमिलरली ये अप साइड पे ये 200 पे है और मैं जो अभी आप लोगों को बता रहा था कि 17,250 के आसपास तक जो ये 200 से 40 या 50 पॉइंट प्लस माइनस पे है तो उधर तक जब तक मार्केट जाकर क्लोजिंग नहीं दे रहे हैं तब तक ये वाला जो रेजिस्टेंस है ये भी टूट गए हैं, ये मानना सही नहीं रहेगा। तो ये ओपन इंटरेस्ट का डाटा भी मोरलेस सेम चीज ही बोल रहे हैं जो मैं ओवरऑल चार्ट देखकर आप लोगों को बता रहा हूँ। और मैं इससे पिछले दिन ये वाला जो स्ट्रेटजीज के बारे में डिस्कशन कर रहा था वो I think इधर भी आप लोगों को क्लियरली दिख रहे हैं। ये मैं क्यों बोल रहा था कि ये फिफ्थ वेव पे जब तक है तब तक ये वाला पॉसिबिलिटी सही है और ये वाला जो जगह है जो बहुत ही दूरी पे है, मुझे इतना सेफ्टी आकर नहीं चाहिए, मुझे लग रहा है कि मार्केट उतना दूर नहीं जाने वाला अभी, तो ये वाला जो जगह है इसको मैं क्लोज करके इसको मैं इधर लाकर खड़ा कर सकता हूँ। इससे क्या होगा, मार्केट इस पे या इस पे जब भी क्लोज हो जाएगा तो मुझे एक बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकते हैं। और आखिरी पे मैं पर डे की तरह निफ्टी का वन मिनट का टाइम फ्रेम क्या कर रहे हैं वो दिखाना चाहूंगा। इधर पर डे की तरह आज भी मार्केट जो है ये गैप अप या गैप डाउन पे, मतलब गैप पे खोल गया। तो इसके बाद मार्केट कौन सी दिशा पे जा रहे हैं जो इधर क्लियरली मुझे होते हुए दिख रहे हैं वो ये है कि ये वाला जो जगह है इधर मोस्टली ये वन टू ये जो है ये थर्ड ये फोर्थ एंड ये फिफ्थ के लिए मोटा मोटा मार्केट इधर आ गया। तो मे बी ये जो है ये वन और ए हो सकते हैं। इधर ये टू और बी के लिए मार्केट जा रहे हैं तो ये टू और बी कहाँ तक जा सकते हैं, नॉर्मली ये 61% या मैक्सिमम ये 78.6% के आसपास तक मार्केट जा सकते हैं। Then market इधर से फॉल करना चाहिए, राइट। तो उस हिसाब से जब मार्केट इधर से थोड़ा अप साइड पे गया तो I think इधर आप लोगों को ये क्लियरली दिख रहा है कि इधर मार्केट क्या कर रहे हैं। तो ये अगर आपका वन हो या ए हो वो मैटर नहीं है, ये टू और बी 61% के आसपास जाना चाहिए। तो मार्केट एग्जैक्टली उस जगह के आसपास से रिवर्स करना स्टार्ट किया। और ये वाला जो जगह इसको भी अगर आप अलग से देखना चाहेंगे तो ये आपका ए है, बी है, then ये जो सी होते हैं सी के अंदर एक दो तीन चार पाँच, तो ये मोटा मोटा आपका ए बी सी वाला टारगेट हो गया। तो ये आपका बड़ा बड़ा टाइम फ्रेम का ए है, तो ये जो है बड़ा बड़ा टाइम फ्रेम का बी एंड then ये बड़ा बड़ा टाइम फ्रेम का सी तक आएगा। और ए और सी का जो रिलेशन होते हैं वो एक दूसरे का 100% होते हैं। तो मोटा मोटा ये जो है ये 16,965 तक आना चाहिए मिनिमम। उसके बाद ये नीचे जाएगा कि नहीं वो हम बाद में देख सकते हैं। तो इधर एक्चुअली हमारा एंट्री हो सकता था और मार्केट एग्जैक्टली 100% का जो लेवल है इसको टच करने के बाद ही मार्केट उल्टी तरफ जाना चालू कर दिए हैं। तो इस जगह के आसपास हमको थोड़ा बुक कर लेना चाहिए था क्योंकि मार्केट जो है ये कोई क्लियर डायरेक्शन नहीं दे रहे हैं। तो इधर से मार्केट क्या कर रहे हैं, शार्पली अप साइड पे जा रहे हैं। तो, तो कोई अगर इसको वन टू इसको थ्री मार्क भी कर रहा होगा तो इधर या इस जगह के आसपास आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाना चाहिए और आपको जो भी प्रॉफिट इधर से इधर तक मिले हैं उसको लेकर एग्जिट हो जाना चाहिए था। और ये वाला जो सी मैं मार्क कर रहा हूँ इसको ए इसको बी मार्क करने के बाद इसको सी मार्क कर रहा हूँ, तो सी के अंदर ये पांच सब वेव 1 2 3 4 5 ये हो चुके हैं और ये 100% का लेवल है। तो इस हिसाब से ये मोस्ट प्रॉब्ली ए बी सी हुए हैं। उसके बाद इधर से मार्केट शार्पली ये उल्टी तरफ जाने का प्रयास कर रहा होगा। लेकिन हमारा एक्सपेक्टेशन था कि ये फिफ्थ के लिए थोड़ा नीचे आएगा और ये वाला जो लो है इससे नीचे जाना चाहिए। तो मार्केट जब इसको ना तोड़ के उल्टी तरफ जा रहे हैं तो ये वाला जो मूव है मोस्ट प्रॉब्ली इसको हम मिस कर चुके होंगे, राइट। तो इसीलिए ये वाला जो मूव हो रहा है इसको हो जाने के बाद जहां पर भी मार्केट एक थोड़ा हमको मौका देगा, एक पॉकेट बनाएगा, उधर ही हम एंट्री लेने का प्रयास करेंगे। ओके, तो इधर मार्केट जो होते हुए मुझे नजर आ रहा है कि इधर से एक शार्प मूवमेंट दिखा दिया जो एक इंपल्सिव मूव ही है। तो चाहे ये भी हमारा ए हो या वन हो या डब्ल्यू, ये कोई मैटर नहीं है। इसके बाद ये नीचे कितना आ सकते हैं वो मैटर है। एंड then market कौन सी दिशा पे जाएगा ये भी बहुत ही एक बड़ा मैटर हो सकते हैं। तो इसीलिए मैं इधर जो मुझे होते हुए दिख रहा है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन है कि ये अगर आपका ए हो या वन हो, ये जो है ये आपका टू हो या बी हो, इसका खत्म कहाँ तक हो सकते हैं ये एक इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद ये आप साइड पे थ्री और सी के लिए कहाँ तक जा सकते हैं ये आई थिंक पता है कि ए और सी आपस में लगभग बराबर होगा, वो 100% का लेवल हम इजीली निकल सकते हैं। लेकिन ये वाला जो है क्या टू और बी इधर ही खत्म हो गया कि नहीं, इसके लिए इसके अंदर का जो भी मार्किंग है वो भी देखना जरूरी है। जैसे कि ये वाला जो जगह है इसको अगर मैं ए मार्क करूं, ये अगर हमारा बी है तो सी कहाँ तक होगा, सी इधर तक हो सकते हैं कि नहीं, ये एक मैटर है। इसके लिए मैं फिबोनाची भी दिखाना चाहूंगा। ये फिबोनाची वाइज ए बी के बाद सी 161% तक आ सकते हैं, ये इसने इधर तक चला आया पहली बात। और दूसरी बात है ये सी के अंदर का पांच सब वेव होते हैं तो उसको मैं कैसे मार्क करना चाहूंगा, उसको मैं इधर अगर वन मार्क करूं, ये जो है ये मे भी हमारा टू है तो ये जो है ये हो सकता है हमारा थ्री, और इधर वन और थ्री लगभग आपस में बराबर हुआ या फिर थ्री वन से थोड़ा सा बड़ा हुआ और कुछ नहीं है। उसके बाद ये जो फोर्थ वेव है, फोर्थ वेव पे एक ट्रायंगल जैसा बनाए हैं। तो इधर बहुत सारे लोग जो है, आप लोग बुक्स पे पढ़े होंगे कि ये फोर्थ वेव का कोई भी पार्ट है वो ये वेव वन का टेरिटरी पे आ ही नहीं सकता, राइट। बट इधर ये वाला पार्ट है ये इसका टेरिटरी पे वेव वन का टेरिटरी पे आ चुके हैं। तो इसीलिए मैं आप लोगों को जो बहुत बार बता चुका हूँ वो ये है कि ये फोर्थ जो है ये वेव वन का टेरिटरी पे आ सकते हैं बट उधर क्लोजिंग नहीं दे सकता। तो इसको अगर मैं ट्रायंगल मार्क करूँ तो ये फोर्थ के अंदर का A B C D and E हो गया। तो ये ई वेव जहां पर फोर्थ वेव का क्लोजिंग है ये, ये वेव वन का टेरिटरी पे नहीं आया, उससे थोड़ा दूरी पर है। तो इसीलिए ये सक्सेसफुली मैं फोर मार्क कर सकता हूँ। बहुत सारे लोग जो है उनको यही बस पता है कि फोर्थ वेव का कोई भी पार्ट वेव वन के अंदर जा नहीं सकता, इसीलिए वो लोग इसको मार्किंग नहीं कर पाएंगे, इसलिए मैंने इसको अलग से दिखा दिया। देन ये फिफ्थ के लिए चला आया और ये जो है 161% का लेवल भी है वेव ए का, तो वो भी मैंने आपको दिखा दिया। और अगर ये बड़ा वाला टाइम फ्रेम का भी आप देखना चाहेंगे इधर से इधर तक का, तो इसका भी लगभग 50% तक ये आ गए हैं। तो इसके बाद मार्केट इधर से रिवर्स कर सकते हैं और मार्केट अल्टीमेटली वही किया। तो आपको ये लेवल देखना चाहिए कि 50%, 61% का लेवल ए और सी कितना रिलेशन पे रहते हैं, उसके अंदर का सब डिवीजन अगर आप क्लियरली मार्क कर सकते हैं तो ये वन मिनट का टाइम फ्रेम पर भी आप ये वाला जो भी मूव है इसको आप क्लियरली ले चुके होंगे। और कोई अगर इधर मिस भी कर गए हैं तो ये वाला जो राइज होगा, ये सी हो या थ्री हो, इसके अंदर पांच सब वेव रहेगा, तो ये वन है, ये टू है, तो इधर भी देखेंगे ये टू लगभग वेव वन का 50% तक चले आए हैं, जो I think इधर दिख भी रहा है कि ये मूव का आधे तक ये चले आए हैं, रिट्रेस किए हैं। तो इसके बाद ये शार्पली इधर से थोड़ा अप साइड पे जाने का प्रयास करेगा, मार्केट ने वही किया। तो I think इस पर्टिकुलर जगह से इधर तक हमारा एक क्लियर इंटरडे ट्रेड किया जा सकता था। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग को मैं समझा पा रहा हूँ। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा काइंडली आप लोग लाइक और कमेंट के माध्यम से मुझे बताएं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.